सभी को नमस्कार। हिंदी की कक्षा में आपका फिर से स्वागत है। तो आपने पिछली वीडियो में पार्ट चार बातूनी के बारे में पढ़ा और समझा कि कैसे लेखक को पोस्ट ऑफिस में एक चिट्ठी छोड़नी थी और जल्दी के चक्कर में उसने वो अपने एक मोहल्ले के आदमी को दे दी, लेकिन उस सज्जन ने उस चिट्ठी का विवरण जब लेखक ने पूछा तो इतना लंबा दिया कि मैं कैसे पोस्ट ऑफिस गया, पोस्ट ऑफिस बंद होने का समय हो रहा था, पर मैं करूँ तो क्या करूँ, आपने पहली बार तो मुझे एक काम दिया था तो मैं करता क्या करता। फिर मैं साहनी मेडिकल स्टोर पर गया, वहाँ पर क्या था, लिफाफा नहीं मिला। फिर मैं किताबों के एजेंट राजू के पास गया, राजू के पास क्या था, लिफाफा तो था लेकिन वो दूसरी फर्म का था। अब फर्म का नाम काटने के लिए मेरे पास पेन भी नहीं था, पर मुझे आपका काम तो करना था। तो इतना लंबा चौड़ा विवरण दिया, सिर्फ एक चिट्ठी ही तो पोस्ट करनी थी। और लेखक उन सब बातों से इतना परेशान हो चुका कि क्या करूं। पर कहते हैं ना कि आदमी थोड़े से सुख के कारण बड़ी बड़ी मुसीबतें मोल ले लेता है, तो ऐसा ही कुछ हुआ लेखक के साथ। लेकिन लेखक अब जो पाप कर चुका था वो तो उसे भुगतना ही था। तो इस कहानी को अब हम आगे पढ़ेंगे कि आगे और क्या होता है।
मैं नहीं समझ पाता कि आमतौर पर लोग क्यों पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं। वे क्या पुलिस के आदमी हैं या खुफिया विभाग के हैं या चाचा होते हैं कि जानना चाहते हैं कि तुम कहाँ जा रहे हो। यह असल में आदमी को रोककर बात करने की भूमिका है। जिसे जल्दी जाना है वह भी होशियारी करता है, कहता है कहीं नहीं, ऐसे ही, और आगे बढ़ जाता है। क्या सवाल है कहाँ जा रहे हैं और क्या जवाब है कहीं नहीं, ऐसे ही। मगर लोग पूछते ही हैं और लोग जवाब भी देते हैं। मैं जब रुक जाता और कहता यूं ही जरा सिविल सर्जन से मिलने जा रहा हूँ, बस वे मुझे पकड़ लेते। अच्छा, डॉक्टर गुप्ता से?
वे हमारे चाचा के बड़े अच्छे दोस्त थे। नागपुर में पास पास बंगला था। हमारे घर आते तो मुझे गोद में लेकर खिलाते थे। मिलते हैं तो कहते हैं, क्यों बेटा भूल गए, घर नहीं आते हो। वे दस पंद्रह मिनट तक डॉक्टर गुप्ता से अपने पारिवारिक संबंध बताते। कभी मैं कहता, प्रोफेसर तिवारी से मिलने जा रहा हूँ। वे कहते, अच्छा अच्छा, तिवारी जी से मिलने, हमारे फादर इन लॉ के वे बड़े पुराने दोस्त हैं, दोनों साथ पढ़ते थे, अभी भी वे हमारे प्रति प्रेम भाव रखते हैं, कभी मिल जाते हैं तो कहते हैं कभी घर आओ। तो यहाँ पर लेखक बातूनी उस सज्जन से जहाँ कहीं मिलते या जिसका भी एड्रेस बताते कि मुझे वहाँ जाना है, जैसे कि इसमें है कि डॉक्टर गुप्ता और डॉक्टर तिवारी का नाम लिया, प्रोफेसर तिवारी का, कि उनसे मिलने जा रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं वो उन सबसे अपने पारिवारिक संबंध बता देते कि वो तो हमारे परिवार से ही है, या फिर उनके किसी भी रिलेटिव का नाम लेके कि वो उनके पुराने दोस्त हैं, साथ पढ़ते थे, मुझे अपनी गोद में खिलाते थे, अब घर आने को बोलते हैं। और इस तरह वो लेखक को अपनी बातों में उलझा लेते, अर्थात उनको तो बस बात करने का बहाना मिलना चाहिए था। मैं किसी का भी नाम लेता, वह उसके चाचा, मामा, ससुर या पिता का दोस्त निकल आता और वे दस पंद्रह मिनट उनके संबंधों के बारे में बताते। एक दिन कहूँगा, डाकू जालम सिंह से मिलने जा रहा हूँ, तब वे शायद झटके में कहेंगे, अच्छा डाकू जालम सिंह। यहाँ पर लेखक ने जिस किसी का भी नाम बताया वहाँ सज्जन का, वो कोई ना कोई रिलेटिव निकल आया या जानबूझकर वो उनसे अपना संबंध बता देते थे। तो लेखक परेशान हो गया और उन्होंने कहा कि एक दिन तो अगर ये मेरे से पूछेंगे तो मैं डाकू जालम सिंह का नाम ले दूंगा। तो यहाँ पर डाकू जालम सिंह जो कि पेशे से कुख्यात डाकू थे, तो कह रहा है कि मैं उनका नाम ले दूंगा।
तो वो कह रहे हैं कि शायद उनका नाम लेने के बाद भी वो अपने जो बोलने की तीव्रता है उसके कारण यही कहेंगे कि अच्छा डाकू जालम सिंह, वे तो हमारे फादर के बड़े अच्छे दोस्त थे, दोनों साथ ही डाका डाला करते थे, जालम सिंह ने तो मुझे गोद में खिलाया है। फिर एक दिन कहूँगा भगवान से मिलने जा रहा हूँ। वे कहेंगे भगवान से? अच्छा अच्छा, वे तो हमारे चाचा के बड़े अच्छे दोस्त हैं, दोनों स्वर्ग में एक साथ काम करते थे। मेरा नाम उन्हें बताइए, वे पहचान जाएंगे। मुझे तो भगवान ने गोद में खिलाया है। यहाँ पर उनकी बकबक सुनकर लेखक परेशान हो गया था और वो कह रहे हैं कि जैसे डाकू जालम सिंह का नाम भी बता दिया तो भी वो अपना जो उनसे संबंध है निकाल लेंगे कि वो मेरे पिताजी के बड़े अच्छे दोस्त थे, दोनों साथ ही डाका डाला करते थे, जालम सिंह ने तो मुझे गोद में खिलाया था। तो यहाँ पर वो बात बात में भूल भी गए कि मैंने किस अपराधी का नाम लिया और वो अपराधी को अपना ही संबंधी बता देते हैं। तो ये बातूनी की पहचान है कि बात बात के चक्कर में, बोलने के चक्कर में वो भूल जाते हैं कि जो सामने वाला है वो किसका नाम ले रहा है और मैं क्या कह रहा हूँ। लेखक परेशान होकर कह रहा मैं एक दिन कहूँगा कि भगवान से मिलने जा रहा हूँ, तो कह रहा पर उसको तो एक भी बात सूझने की आदत ही नहीं है, वो तो ये कह देंगे अच्छा भगवान से, तो वो तो मेरे चाचा के बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनमें भी अपना संबंध निकाल लेंगे। और कह रहे हैं कि आप उन्हें मेरा नाम बताइए, वो मुझे पहचान जाएंगे क्योंकि भगवान ने तो बातूनी को गोद में खिलाया है। तो इस तरह अपनी बातों से वो लेखक को परेशान कर रहे हैं। अब अपनी यह हालत है कि उस रास्ते को छोड़कर करीब आधा मील का चक्कर लगाकर जाता हूँ। एक दिन वे बाजार में मिल गए, कहने लगे आजकल आप दिखाई नहीं देते। मैंने कहा बाहर निकलता ही नहीं, घर में ही रहता हूँ। उन्होंने कहा अच्छा तो फिर घर पर ही दर्शन करूँगा। मैं कहकर फंस गया। अगर वे घर पर दर्शन करने आ पहुँचे तो घंटों बैठेंगे। सोच विचार के बाद यह तय किया कि मैं फिर उनके घर के सामने से निकलना शुरू कर दूं, वहीं दर्शन दे दूं ताकि वे घर पर दर्शन करने ना आ पहुँचे।
उस सज्जन से मुझे डर लगता है। वे मुझे दूर से देखते हैं तो चेहरा खिल उठता है। मैं कांप जाता हूँ। वे घंटे भर से कम में नहीं छोड़ते। उनके चेहरे पर वही भाव होता है जो सुरसा के मुख पर हनुमान को देखकर आया था। सुरसा ने कहा था, आज सुरन मोहि दिन आहारा, आज देवताओं ने मुझे भोजन दिया। तो लेखक कह रहे हैं कि मैं, मेरी हालत ऐसी हो गई थी कि मैंने जो रास्ता था, जो उस बातूनी के घर के पास से जाता था, वो छोड़कर करीब आधा मील और ज़्यादा एक्स्ट्रा चक्कर लगाकर मैं घर जाता था। लेकिन वो कहाँ मानने वाले थे। एक दिन बाजार में मिल गए और कहने लगे कि आप तो दिखाई नहीं देते। मैंने कहा बस मैं तो घर से बाहर ही नहीं निकलता, घर पर ही रहता हूँ। तो उन्होंने कहा तो कोई बात नहीं, मैं दर्शन, आपके दर्शन आपके घर पर ही आकर कर लूँगा। अब तो लेखक फंस गया था। अब लेखक समझ गया कि अगर वो दर्शन देने घर आ गए तो घंटों बैठेंगे और उनकी बकबक शुरू हो जाएगी। अब लेखक ने काफ़ी सोच विचार कर डिसाइड किया कि मैं अपने घर से बाहर निकलना शुरू कर दूं। उनके घर के आगे से जो रास्ता जा रहा था उसी रास्ते से उसने निकलना शुरू कर दिया। उसे पता था घर पर आ गया तो ये शाम तक कहीं भी डिगने वाला नहीं। तो कह रहे अब मुझे उस सज्जन से डर लगने लग गया, मैं तो घबराता हूँ और वो मुझे जब दूर से ही देख लेते हैं तो उनका चेहरा खिल जाता है। क्या करूं, कम घंटे भर बात करते हैं, घंटे भर से ज़्यादा बातों में लगे रहते हैं, उससे कम तो ये छोड़ते ही नहीं। और कह रहे हैं अब मेरी स्थिति ऐसी हो गई कि जैसे ही आपने Ramayan में सुना होगा, सुरसा ने जब हनुमान जी को देखा था तो उसके चेहरे पर जो मुस्कान आई थी और उसने क्या कहा था, आज सुरन मोहि दिन आहारा, कि आज तो मुझे देवताओं ने बड़ा अच्छा भोजन दिया। तो कुछ ऐसी ही सेम स्थिति लेखक और उस बातूनी की है। यहाँ पर लेखक जो एक तरह से सुरसा की तरह नहीं, सॉरी, जो लेखक है वो घबरा जाते हैं और जो बातूनी है वो सुरसा की तरह उनके, उसके चेहरे पर प्रसन्नता का भाव आ जाता है। ये सज्जन भी किसी परिचित को देखकर मन ही मन कहते हैं, आज सुरन मोहि दिन आहारा। वे पास आकर हाथ पकड़ लेंगे और एक पाव से आपका पाव दबा लेंगे और मुंह मिलाकर घंटे भर बकते जाएंगे। हम तो राह देख रहे हैं कि कोई कर्नल जिम कॉर्बेट पैदा होगा जो उनसे हमारी रक्षा करेगा।
तो जो लेखक था वो बता रहा है कि मैं घबरा रहा हूँ और ये सज्जन जैसे ही किसी को भी देख लेते थे, कोई भी इनकी जान पहचान वाला है, उनको देखकर ये मन ही मन बुदाते थे क्या कि आज सुरन मोहि दिन आहारा। जैसा मैंने बताया कि हनुमान को देखकर सुरसा प्रसन्न होती थी, तो ये भी सुरसा की भांति ही जो सामने जो दिखता इनको आता दिख जाए उनको देखकर मन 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 ही मन यही कहते थे कि आज तो मुझे देवताओं ने बड़ा अच्छा बकरा दिया, उसके साथ मैं खूब बातें करूंगा। वे किसी का जब किसी से बातें करते थे तो यूं ही नहीं बल्कि उनका हाथ भी पकड़ लेते थे और एक पाव से उनका पाव दबा देते थे और फिर मुंह से मुंह मिला के और घंटे भर बकते जाते थे। तो अब लेखक इतना परेशान हो गया, तो अब वो राह देख रहे हैं, कह रहे हम तो अब राह देख रहे हैं, एक प्रयास कर रहे हैं कि कोई कर्नल जिम कार्बेट कोई पैदा हो जाए, फिर दोबारा से वैसा ही कोई कर्नल जिम कार्बेट पैदा हो जो उनसे हमारी रक्षा करे। तो यहाँ पर जो कर्नल जिम कार्बेट का नाम आया है, तो ये क्या थे, ये इन जिम कार्बेट नाम से हमारा नेशनल पार्क बना हुआ है। कहाँ पर? उत्तराखंड में। तो जिम कार्बेट ने क्या किया था, जो आदमखोर शेर थे और तेंदुओं से वहाँ के वासियों की, उत्तराखंड के वासियों की जान बचाई थी और उन्हीं के नाम से हमारा सबसे पहला, भारत का सबसे पहला और सबसे पुराना नेशनल पार्क बना हुआ है। तो लेखक की भी उम्मीद है कि शायद कोई जिम कार्बेट पैदा हो जो इस बातूनी से उनका पीछा छुटाए। तो बच्चों, आपने इस कहानी को पढ़ा, समझा और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।